परिचय। अरे अमित, तुम क्या कर रहे हो? कुछ भी नहीं पिताजी, मुझे आपसे कुछ पूछना है। हाँ हाँ पूछो। पिताजी, हमारे देश की जनसंख्या वृद्धि दर क्या है? अच्छा प्रश्न है बेटा। हम अवकलज का उपयोग करके वृद्धि दर का पता लगा सकते हैं। हम वृद्धि दर निकालने में अवकलज का उपयोग कैसे कर सकते हैं पिताजी? क्या तुम इसके बारे में और अधिक जानना चाहते हो? हाँ पिताजी। तो आओ, अपने इस नए अध्याय में हम अवकलज के अनुप्रयोगों के बारे में विस्तार से चर्चा करें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। राशि के परिवर्तन की दर पता लगाना। फलनों के वर्तमान और ह्रासमान अंतरालों का विश्लेषण करना। एक वक्र पर स्पर्श रेखा का समीकरण ज्ञात करना। एक वक्र पर अभिलंब का समीकरण ज्ञात करना। अवकलनों का उपयोग करके मूलों का अनुमान लगाना। एक फलन का उच्चिष्ठ और निम्निष्ठ का मान ज्ञात करना। एक बंद अंतराल में एक फलन का उच्चिष्ठ और निम्निष्ठ मान ज्ञात करना। राशि के परिवर्तन की दर। अवकलज को एक फलन के परिवर्तन की तात्कालिक दर द्वारा परिभाषित किया जाता है। इसका मानक उदाहरण यह है कि यदि f t समय t पर एक वस्तु की स्थिति दर्शाता है, तब f dash t समय t पर वस्तु की चाल को दर्शाता है। आइए एक उदाहरण लेते हैं, जहाँ परिमाण समय के साथ बदलता है। यदि f t बराबर जीवाणुओं की संख्या है, तब f dash t बराबर जनसंख्या वृद्धि दर है। यदि f t बराबर रेडियोधर्मी पदार्थों की मात्रा है, तब f dash t बराबर क्षय की दर है। उदाहरण, धातु की एक वर्गाकार चादर की भुजा तीन सेंटीमीटर प्रति मिनट की दर से बढ़ रही है। यदि उसकी भुजा 10 सेंटीमीटर लंबी है, तब चादर का क्षेत्रफल किस दर से बढ़ेगा?
हल, मान लीजिए कि समय t पर चादर की भुजा x है तथा a क्षेत्रफल है। तो ये दिया गया है कि dx बटा dt बराबर तीन सेंटीमीटर प्रति मिनट, इसे समीकरण एक से चिन्हित करें तथा a बराबर x वर्ग को समीकरण दो से चिन्हित करें। समीकरण दो का t के सापेक्ष अवकलन करते हैं तो हमें प्राप्त होगा dA बटा dt बराबर दो एक्स गुणा dx बटा dt। समीकरण एक से dA बटा dt बराबर छह एक्स। अब क्षेत्रफल के परिवर्तन की दर यदि x बराबर 10 सेंटीमीटर है, तब x पर dA बटा dt बराबर 10 होगा, जो कि बराबर होगा 6 गुणा दस अर्थात 60 वर्ग सेंटीमीटर प्रति मिनट के। वर्धमान और ह्रासमान फलन। एक फलन f एक खुले अंतराल I पर वर्धमान होता है। यदि x2 से छोटे अंतराल x1 में कोई दो संख्याएँ x1 और x2 के लिए f x1 f x2 से छोटा या बराबर है को इंगित करती हैं। एक फलन f एक खुले अंतराल I पर ह्रासमान होता है। यदि x2 से छोटे अंतराल x1 में कोई दो संख्याएँ x1 और x2 के लिए f x1 f x2 से बड़ा या बराबर है को इंगित करती हैं। एक फलन f एक खुले अंतराल I पर निरंतर वर्धमान होता है। यदि x2 से छोटे अंतराल x1 के साथ I के अंतर्गत प्रत्येक x1 x2 के लिए हमारे पास f x1 f x2 से छोटा है, जिसका अर्थ है x के बढ़ने से fx बढ़ेगा। एक फलन f एक खुले अंतराल I पर निरंतर ह्रासमान होता है। यदि x2 से छोटे अंतराल x1 के साथ I के अंतर्गत प्रत्येक x1 x2 के लिए हमारे पास f x1 f x2 से बड़ा है, जिसका अर्थ है x के बढ़ने से fx घटेगा। फलन जो ना ही वर्तमान है और न ही ह्रासमान है। आइए एक उदाहरण लेते हैं। नीचे दिया गया फलन है y बराबर cos x।
प्रमेय, माना कि f एक बंद अंतराल a b पर सतत है तथा खुले अंतराल a b पर अवकलन किया जा सकता है, तब f बंद अंतराल a b में वर्धमान होता है। यदि खुले अंतराल a b के अंतर्गत प्रत्येक x के लिए f dash x शून्य से बड़ा है। F बंद अंतराल a b में ह्रासमान है। यदि खुले अंतराल a b के अंतर्गत प्रत्येक x के लिए f dash x शून्य से छोटा है। F बंद अंतराल a b में एक अचर फलन है। यदि खुले अंतराल a b के अंतर्गत हर x के लिए f dash x शून्य के बराबर है। उदाहरण, a का मान ज्ञात कीजिए, जिसके लिए f x बराबर x वर्ग घटा दो ए एक्स जमा छह निरंतर वर्धमान हो, जब x शून्य से बड़ा है। हल, हमें ज्ञात है f x बराबर x वर्ग घटा दो ए एक्स जमा छह। एफ़ एक्स का x के सापेक्ष अवकलन करते हैं। F dash x बराबर दो एक्स घटा दो ए बराबर दो गुणा x घटा a। F dash x शून्य से बड़ा है। यदि दो गुणा x घटा a शून्य से बड़ा है अथवा यदि x a से बड़ा है, अतएव a शून्य से बड़ा या बराबर है, क्योंकि x शून्य से बड़ा है। स्पर्श रेखा और अभिलंब माना कि y बराबर f x, x के सापेक्ष y का अवकलज अर्थात x एक y एक पर dy बटा dx, x एक y एक पर वक्र y बराबर x के f के लिए स्पर्श रेखा की ढलान को प्रदर्शित करता है। तब x एक y एक पर वक्र के लिए स्पर्श रेखा का समीकरण y घटा y एक बराबर x एक y एक पर dy बटा dx x घटा x एक होता है।
जैसा कि हम जानते हैं कि संपर्क स्थल पर अभिलंब रेखा स्पर्श रेखा के लंबवत होती है। अतएव x1 y1 पर अभिलंब की ढलान x1 y1 पर घटा एक बटा dy बटा dx होता है। X1 y1 पर वक्र y बराबर x के f के लिए अभिलंब का समीकरण। Y घटा y1 बराबर x1 y1 पर घटा एक बटा dy बटा dx गुणा x घटा x एक होता है। विशेष स्थिति, यदि स्पर्श रेखा की ढाल शून्य हो, तब tan theta बराबर शून्य एवं इसलिए थीटा बराबर शून्य, जिसका तात्पर्य है कि स्पर्श रेखा x अक्ष के समानांतर होती है। अतः बिंदु x1 y1 पर स्पर्श रेखा का समीकरण y बराबर y1 के द्वारा दिया जाता है। यदि थीटा का मान पाई बटा दो के समतुल्य होता है, तब tan theta का मान अनंत के समतुल्य होगा, जिसका तात्पर्य है कि स्पर्श रेखा x अक्ष के लंबवत है, अर्थात y अक्ष के समानांतर है। इसलिए x1 y1 पर स्पर्श रेखा का समीकरण x बराबर x1 द्वारा दिया जाता है। उदाहरण, वक्र के लिए स्पर्श रेखा और अभिलंब की ढलान ज्ञात कीजिए। एक बटा दो, एक बटा दो पर वर्गमूल x जमा वर्गमूल y बराबर एक। हल, वक्र का समीकरण वर्गमूल x जमा वर्गमूल y बराबर एक है। इसे समीकरण एक से चिन्हित करें। X के सापेक्ष समीकरण एक का अवकलन करने पर हमें प्राप्त होता है एक बटा दो गुणा वर्गमूल x जमा एक बटा दो गुणा वर्गमूल y गुणा dy बटा dx बराबर शून्य अथवा dy बटा dx बराबर घटा वर्गमूल y बटा x। अतएव एक बटा दो, एक बटा दो पर स्पर्श रेखा की ढाल घटा वर्गमूल एक बटा दो बटा एक बटा दो बराबर घटा एक है तथा एक बटा दो, एक बटा दो पर वक्र के लिए अभिलंब की ढाल घटा एक बटा घटा एक बराबर एक है।
सन्निकटन। X के सापेक्ष fx का अवकलज इस प्रकार परिभाषित किया जाता है। F dash x लगभग fx जमा डेल्टा x घटा fx बटे डेल्टा x के बराबर है। ये इंगित करता है कि f x जमा डेल्टा x बराबर fx जमा डेल्टा x गुणा f dash x, जो f x जमा डेल्टा x का सन्निकट मान कहलाता है। उदाहरण, अवकलन का उपयोग करते हुए नौ हज़ार नौ सौ छियानवे के चतुर्थ मूल का सन्निकट मान ज्ञात कीजिए। हल, हम जानते हैं कि नौ हज़ार नौ सौ छियानवे बराबर है दस हज़ार घटा चार के, जो कि बराबर होगा दस की घात चार घटा चार के। चलिए, माना कि x बराबर दस की घात चार और डेल्टा x बराबर घटा चार है। अतएव x जमा डेल्टा x बराबर नौ हज़ार नौ सौ छियानवे होगा। माना कि y बराबर x की घात एक बटा चार, जो कि बराबर है दस की घात चार गुणा एक बटा चार के, जो बराबर होगा दस के। अतएव dy बटा dx बराबर है एक बटा चार गुणा x की घात घटा तीन बटा चार के। अतएव y जमा डेल्टा y बराबर डेल्टा x गुणा dy बटा dx जमा y है। अब इस सूत्र में मान रखने पर हमें नौ हज़ार नौ सौ छियानवे का चतुर्थ मूल बराबर घटा चार गुणा एक बटा चार गुणा x घात तीन बटा चार जमा दस प्राप्त होगा। इसकी गणना करके हल करने पर हमें नौ दशमलव नौ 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 प्राप्त होगा। अतः नौ हज़ार नौ सौ छियानवे के चतुर्थ मूल का सन्निकट मान नौ दशमलव नौ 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 है। उच्चिष्ट और निम्निष्ठ।
एक फलन का उच्चिष्ट मान। एक फलन का उच्चिष्ट मान वो होता है जो बिंदु के पास बिंदु के दोनों तरफ़ किसी भी अन्य मान से अधिकतम होता है। इसे सापेक्ष उच्चिष्ट कहा जाता है। सापेक्ष उच्चिष्ट माना कि एफ़ एक्स फलन एक वास्तविक मान वाला फलन है तथा एफ़ एक्स के प्रांत में c एक अभियंतर बिंदु है। तब x बराबर c पर fx एक सापेक्ष उच्चिष्ट कहलाता है। यदि h के सभी धनात्मक तथा ऋणात्मक मानों के लिए जहाँ fc f of c जमा h से बड़ा है, पर्याप्त छोटा हो। एक फलन का निम्निष्ठ मान। एक फलन का निम्निष्ठ मान वो होता है जो बिंदु के ठीक पास बिंदु के दोनों तरफ़ किसी भी अन्य मान से निम्नतम होता है। इसे सापेक्ष निम्निष्ठ कहा जाता है। सापेक्ष निम्निष्ठ। माना कि एफ़ एक्स फलन एक वास्तविक मान वाला फलन है तथा एफ़ एक्स के प्रांत में c एक अभियंतर बिंदु है। तब x बराबर d पर एफ़ एक्स एक सापेक्ष निम्निष्ठ कहलाता है। यदि h के सभी धनात्मक तथा ऋणात्मक मानों के लिए जहाँ f d f of d जमा h छोटा है, पर्याप्त छोटा हो। प्रथम अवकलज परीक्षण। एक, फलन का प्रथम अवकलज, अर्थात f डैश एक्स ज्ञात कीजिए। दो, प्रथम अवकलज को शून्य के बराबर मानते हैं, अर्थात f डैश एक्स बराबर शून्य, तथा वास्तविक मूलों के लिए परिणामी समीकरण को हल करते हैं, अर्थात माना कि x बराबर c, d इत्यादि, ये उच्चिष्ट और निम्निष्ठ के बिंदु हैं। तीन, माना कि x बराबर c इनमें से कोई बिंदु हैं। यदि f डैश एक्स की राशि धनात्मक से ऋणात्मक हो जाती है, अर्थात x c c के नज़दीक से छोटा है, के लिए f डैश एक्स शून्य से बड़ा है तथा x c c के नज़दीक से बड़ा है, के लिए f डैश एक्स शून्य से छोटा है, तब x बराबर c सापेक्ष उच्चिष्ट का एक बिंदु है। यदि f डैश एक्स की राशि ऋणात्मक से धनात्मक हो जाती है, अर्थात x c c के नज़दीक से छोटा है, के लिए f डैश एक्स शून्य से छोटा है तथा x c c के नज़दीक से बड़ा है, के लिए f डैश एक्स शून्य से बड़ा है, तब x बराबर c सापेक्ष निम्निष्ठ का एक बिंदु है।
चार, यदि f dash x की राशि नहीं बदलती है, तब c न तो सापेक्ष उच्चिष्ट का कोई बिंदु है और न ही सापेक्ष निम्निष्ठ का कोई बिंदु है। इस तरह का बिंदु नति परिवर्तन बिंदु कहलाता है। उच्चिष्ट और निम्निष्ठ। द्वितीय अवकलज परीक्षण। माना कि f अंतराल I पर परिभाषित एक फलन है तथा c I के अंतर्गत आता है। माना कि f c पर दो बार अवकलनीय है, तब x बराबर c के सापेक्ष उच्चिष्ट का एक बिंदु है। यदि f dash c बराबर शून्य तथा f double dash c शून्य से छोटा है, f c का मान f के सापेक्ष उच्चिष्ट मान होता है। X बराबर c सापेक्ष निम्निष्ठ का एक बिंदु है। यदि f dash c बराबर शून्य हो तथा f double dash c शून्य से बड़ा हो, f c का मान f का सापेक्ष निम्निष्ठ मान होता है। परीक्षण विफल हो जाता है यदि f dash c बराबर शून्य है तथा f double dash c बराबर शून्य है। इस स्थिति में हम प्रथम अवकलज परीक्षण का उपयोग करके ज्ञात करते हैं कि c एक सापेक्ष उच्चिष्ट, सापेक्ष निम्निष्ठ अथवा नति परिवर्तन का बिंदु है। एक बंद अंतराल में फलन का उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मान। फलन का उच्चिष्ट मान। यदि एक बंद अंतराल a b पर फलन f x को परिभाषित किया जाता है, तब इस फलन को x बराबर c पर निरपेक्ष या व्यापक उच्चिष्ट वाला एक फलन कहा जाता है तथा c a b के अंतर्गत आता है। यदि a b के अंतर्गत सभी x के लिए f x f c से छोटा या बराबर हो। फलन का निम्निष्ठ मान। यदि एक बंद अंतराल a b पर एक फलन f x को परिभाषित किया जाता है, तब इस फलन को x बराबर d पर एक निम्निष्ठ वाला फलन कहा जाता है तथा d a b के अंतर्गत आता है। यदि a b के अंतर्गत सभी x के लिए f x f d से बड़ा या बराबर हो।
प्रमेय, माना कि f एक बंद अंतराल I बराबर a b पर एक सतत फलन है, तब f निरपेक्ष उच्चिष्ट मान होता है तथा f I में कम से कम एक बार इसे ग्रहण करता है। इसके अलावा f निरपेक्ष निम्निष्ठ मान होता है तथा f I में कम से कम एक बार इसे ग्रहण करता है। प्रमेय, माना कि f एक बंद अंतराल I पर एक अवकलज फलन है तथा माना कि c I का कोई आंतरिक बिंदु है, तब f dash c बराबर शून्य होता है यदि f c पर अपना निरपेक्ष उच्चिष्ट मान प्राप्त करे। F dash c बराबर शून्य होता है यदि f c पर अपना निरपेक्ष निम्निष्ठ मान प्राप्त करे। कार्य नियम। चरण एक, अंतराल में f के सभी महत्वपूर्ण बिंदु ज्ञात कीजिए, अर्थात बिंदु x ज्ञात कीजिए जहां या तो f dash x बराबर शून्य है या f अवकलनीय नहीं है। चरण दो, अंतराल के अंत बिंदु लें। चरण तीन, अंत बिंदु में f के मान का परिकलन कीजिए। चरण चार, परिकलन मानों में से f के उच्चिष्ट और निम्निष्ठ मान को पहचानें। ये उच्चिष्ट मान f का निरपेक्ष उच्चिष्ट मान होगा तथा निम्निष्ठ मान f का निरपेक्ष निम्निष्ठ मान होगा। उदाहरण, प्रथम अवकलज परीक्षण का उपयोग करते हुए फलन f x बराबर दो एक्स घन घटा नौ एक्स वर्ग घटा चौबीस एक्स के लिए सापेक्ष उच्चिष्ट और सापेक्ष निम्निष्ठ बिंदुओं को ज्ञात कीजिए। हल, हम निम्न फलन को हल करके छह गुणा एक्स वर्ग घटा तीन एक्स घटा चार प्राप्त करेंगे। अब हम समीकरण का गुणनखंड इस प्रकार कर सकते हैं। छह गुणा एक्स घटा चार गुणा एक्स जमा एक। एफ डैश एक्स बराबर शून्य ये इंगित करता है कि x बराबर चार, x बराबर घटा एक है। अब जब x बराबर चार है तब x चार से छोटा है। ये इंगित करता है कि f dash x शून्य से छोटा है। X चार से बड़ा है, ये इंगित करता है कि f dash x शून्य से बड़ा है। अतएव x बराबर चार पर f x सापेक्ष निम्निष्ठ है।
जब x बराबर घटा एक है, तब x घटा एक से छोटा है। ये इंगित करता है कि f dash x शून्य से बड़ा है। X घटा एक से बड़ा है। ये इंगित करता है कि f dash x शून्य से छोटा है। अतएव x बराबर घटा एक पर fx सापेक्ष उच्चिष्ट है। उदाहरण, एक 20 सेंटीमीटर लंबे तार को दो भागों में किस तरह विभाजित किया जाना चाहिए कि यदि एक भाग को वर्ग में तथा दूसरे भाग को वृत्त में इस तरह मोड़ा जाता है कि उन दो समतल आकृतियों के क्षेत्रफल का योगफल निम्निष्ठ हो। हल, माना कि एक भाग x है, तब दूसरा भाग 20 घटा x होगा। माना कि x वर्ग का परिमाप है तथा 20 घटा x वृत्त की परिधि है, तब कुल क्षेत्रफल होगा। A बराबर x बटा चार संपूर्ण वर्ग जमा पाई गुणा बीस घटा x बटा दो पाई संपूर्ण वर्ग है, जो कि बराबर होगा x वर्ग बटा सोलह जमा बीस घटा x वर्ग बटा चार पाई के। अतएव डी ए बटा डी एक्स बराबर x बटा आठ घटा बीस घटा x बटा दो पाई। चरम मानों के लिए डी ए बटा डी एक्स बराबर शून्य। ये इंगित करता है कि x बटा आठ घटा बीस घटा x बटा दो पाई बराबर शून्य है। ये इंगित करता है कि पाई गुणा x घटा अस्सी जमा चार एक्स बराबर शून्य। ये इंगित करता है कि x बराबर अस्सी बटा पाई जमा चार। इसके अलावा डी दो ए बटा डी एक्स वर्ग बराबर एक बटा आठ जमा एक बटा दो पाई शून्य से बड़ा है। इस प्रकार दो समतल आकृतियों का क्षेत्रफल निम्निष्ठ होगा, जब x बराबर अस्सी बटा पाई जमा चार हो।
एक वर्ग बनाने वाले भाग की लंबाई 80 बटा पाई जमा चार है, तब दूसरे भाग की लंबाई होगी 20 घटा 80 बटा पाई जमा चार, जो कि बराबर है 20 पाई बटा पाई जमा चार के। इस प्रकार भागों की लंबाई होनी चाहिए 80 बटा पाई जमा चार सेंटीमीटर और 20 पाई बटा पाई जमा चार सेंटीमीटर। क्या आप जानते हैं, सर आइजैक न्यूटन ने अवकलज के विकास में बहुत बड़ा योगदान दिया है। गोटफ्रीड विल्हेम लेबनीज एक जर्मन दार्शनिक, गणितज्ञ और तर्कशास्त्री थे, जिन्होंने स्वावलंबन से कलन का विकास किया। सारांश, आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। एक अवकलज को इस तरह से परिभाषित किया जा सकता है कि ये एक फलन की तात्कालिक परिवर्तन की दर देता है। फलन f एक खुले अंतराल I पर वर्तमान होता है। यदि x दो से छोटे अंतराल x1 में कोई दो संख्याएँ x1 और x2 के लिए f x1 f x2 से छोटा या बराबर है को इंगित करती हैं। फलन f एक खुले अंतराल I पर ह्रासमान होता है। यदि x2 से छोटे अंतराल x1 में कोई दो संख्याएँ x1 और x2 के लिए f x1 f x2 से बड़ा या बराबर है को इंगित करती हैं। खुले अंतराल I पर एक फलन f निरंतर वर्धमान होता है। यदि x2 से छोटे अंतराल x1 के साथ I के अंतर्गत प्रत्येक x1 x2 के लिए हमारे पास f x1 f x2 से छोटा हो। इसका तात्पर्य यह है कि यदि x बढ़ता है, तब fx बढ़ेगा। खुले अंतराल I पर एक फलन f निरंतर ह्रासमान होता है। यदि x दो से छोटे अंतराल x1 के साथ I के अंतर्गत प्रत्येक x1 x2 के लिए हमारे पास f x1 f x2 से बड़ा हो। इसका तात्पर्य यह है कि यदि x बढ़ता है, तब fx घटेगा।
बिंदु x1 y1 पर वक्र y बराबर fx के लिए स्पर्श रेखा का समीकरण है। Y घटा y1 बराबर बिंदु x1 y1 पर dy बटा dx गुणा x घटा x1। बिंदु x1 y1 पर वक्र y बराबर fx के लिए अभिलंब का समीकरण है। Y घटा y1 बराबर बिंदु x1 y1 पर घटा एक बटा dy बटा dx गुणा x घटा x1। Fx जमा डेल्टा x का निरपेक्ष मान है fx जमा डेल्टा x गुणा f डैश x। माना कि फलन fx वास्तविक मानों वाला फलन है तथा c fx के प्रांत में कोई आंतरिक बिंदु है, तब fx को x बराबर c पर एक सापेक्ष उच्चिष्ठ कहा जाता है। यदि h के सभी धनात्मक और ऋणात्मक मानों के लिए जहां fc f c जमा h से बड़ा हो, पर्याप्त छोटा हो। माना कि फलन fx एक वास्तविक मानों वाला फलन है तथा c fx के प्रांत में कोई आंतरिक बिंदु है, तब x बराबर d पर fx को एक सापेक्ष निम्निष्ठ कहा जाता है। यदि h के सभी धनात्मक और ऋणात्मक मानों के लिए जहां fd fd जमा h से छोटा हो, पर्याप्त छोटा हो। यदि fx एक बंद अंतराल a b पर परिभाषित कोई फलन है, तब x बराबर c पर इस फलन को निरपेक्ष उच्चिष्ठ कहा जाता है तथा c a b के अंतर्गत आता है। यदि a b के अंतर्गत सभी x के लिए fx fc से छोटा या बराबर हो। यदि fx एक बंद अंतराल a b पर परिभाषित कोई फलन है, तब x बराबर d पर इस फलन को निरपेक्ष निम्निष्ठ कहा जाता है तथा d a b के अंतर्गत आता है। यदि a b के अंतर्गत सभी x के लिए fx fd से बड़ा या बराबर हो।
माना कि f एक बंद अंतराल I बराबर ए बी पर एक संतत फलन है, तब f निरपेक्ष उच्चिष्ट मान होता है तथा f I में कम से कम एक बार इसे ग्रहण करता है। इसके अलावा f निरपेक्ष निम्निष्ठ मान भी होता है तथा f I में कम से कम एक बार इसे ग्रहण करता है। माना कि f बंद अंतराल I पर एक अवकलज फलन है तथा माना कि सी आई का कोई आंतरिक बिंदु है, तब f dash c बराबर शून्य है यदि f c पर अपना निरपेक्ष उच्चिष्ट मान ग्रहण करे। F dash c बराबर शून्य है यदि f c पर अपना निरपेक्ष निम्निष्ठ मान ग्रहण करे।